Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इसमें हम डिस्कस करेंगे nicotinic acid niacin vitamin B three जिसे हम कहते हैं। इसको आइसोलेट किया गया था 1937 में, ठीक है। 1937 में इसको आइसोलेट किया गया लीवर से और इसको फाउंड किया गया था कि ये जो प्लेग्रा डिजीज़ होती है उसके क्योर में जो है ये काम आता है। उसके बाद जो इसेंशियल अमीनो एसिड होता है हमारा ट्रिप्टोफेन, वो इसके प्रिकर्सर की तरह जो है काम करता है और ये यूरिन में एक्सक्रीट आउट नहीं होता है। अब बारी आती है इसके रोल एंड फंक्शंस की, ठीक है। तो फंक्शंस की ये क्या करता है, जो कोएंजाइम होते हैं उनकी तरह जो है ये एक्ट करता है, function as a coenzyme in nearly all the metabolic pathways. जितने भी मेटाबॉलिक पाथवेज होते हैं जिनसे एनर्जी यील्ड होती है, यानी कि एनर्जी बनती है, या जिनसे हम कह सकते हैं एनर्जी का क्या होता है, नीचे एनर्जी के जो सोर्सेज होते हैं वो क्या होते हैं, उनके में ये क्या है कोएंजाइम की तरह काम करता है। जैसे कि कार्ब्स का मेटाबॉलिज्म यानी कि कार्बोहाइड्रेट्स का, फैट्स या लिपिड्स कह सकते हैं हम उनका मेटाबॉलिज्म, प्रोटीन्स का या फिर अल्कोहल का, जिससे क्या होता है बाद में एनर्जी यील्ड होती है, उनके मेटाबॉलिक जो पाथवे होता है उसमें कोएंजाइम की तरह ये एक्ट करता है। उसके बाद जो सेलुलर फंक्शंस होते हैं उनके लिए ये इसेंशियल होता है और एक एंटीऑक्सीडेंट जो है उसकी तरह ये एक्ट करता है कि ये क्या होता है, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। और जितने भी सिंथेसिस होता है या फिर हम कह सकते हैं ब्रेकडाउन होता है फैट्स का, उनमें जो है ये इन्वॉल्व होता है और हेल्प करता है हेल्दी स्किन को मेंटेन करने के लिए। यानी कि सिंथेसिस में भी और ब्रेकडाउन में भी जो होता है फैट्स का या फैटी एसिड्स का, उसमें ये इन्वॉल्व होता है और जो हमारी स्किन है उसको हेल्दी रखने में और उसको मेंटेन करने में कि वो हेल्दी ही रहे, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है।